Welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ Methi Ke Parathe. अगर आज के रेसिपी आप लोग को अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें।
मैंने यहाँ पे पराठे बनाने के लिए करीब 2 कप साग ले लिया है और 2 ग्रीन चिली, 8 से 10 लहसुन और 1 इंच अदरक का टुकड़ा।
यहाँ पे 2 कप आटा ले लेंगे, थोड़ा Ajwain और 1 चम्मच Red Chilli Powder और half tablespoon Turmeric Powder और Salt To Taste. आप चाहो तो मिक्स करके भी आटा ले सकते हो। और 2 चम्मच Refined Oil ले लेंगे और उसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। घी आप चाहो तो घी डाल सकते हो, पर घी डालने से थोड़ा सा मतलब पराठा में कड़कपन आ जाता है, इसलिए मैं यहाँ पे Refined Oil ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे आटा और मतलब कि मैदा मिक्स करके ले सकते हो। यहाँ पे आटा ही लिया है और उसमें 2 चम्मच बेसन डाल देंगे, ज़्यादा बेसन नहीं डालेंगे, 2 चम्मच ही डालेंगे। और जो मैंने जो लहसुन और अदरक जो कूट के रखा था उसको ऐड कर देंगे। उसमें Coriander leaves ऐड कर देंगे और मेथी, उसके साथ मेथी का साग ऐड कर देंगे और सबको मिला लेंगे, सबको अच्छे तरह से मिला देंगे। यहाँ पे 2 टेबलस्पून Curd ऐड कर देंगे। आप चाहो तो पूरा Curd से ही आप आटा सान सकते हो। कहीं बाहर जाने का रहेगा, ज़्यादा टाइम तक रखने का है पराठा को, तो आप पूरा Curd से ही आटा सान सकते हो, क्योंकि उससे सॉफ्टनेस रहेगा पराठा में। तो मैं यहाँ पे 2 टेबलस्पून Curd ऐड कर दूँगी। उसको अच्छे तरह से मिला लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी मिला के मैं इधर मिला लूँगी। आटा गूंथ लिया है। अभी उसमें थोड़ा सा Refined Oil, 1 tablespoon Refined Oil ऐड कर देंगे। थोड़े देर के लिए रखेंगे, ज़्यादा टाइम तक नहीं रखेंगे। ऑयल को अच्छे तरह से मिला लेंगे। उसको थोड़ा टाइम के लिए ढक देंगे, ज़्यादा टाइम नहीं रखना है, नहीं तो उसमें मॉइस्चर आ जाएगा। तो और वो आटा जो कि बेलते टाइम बहुत तकलीफ़ होगा, सिर्फ चिपक जाएगा, खाली बेलने में प्रॉब्लम होगा। यहाँ पे मैंने बेलने के लिए तेल भी लिया है और आटा भी लिया है। तेल में से तेल से भी आप बेल सकते हैं और आटा से भी, और मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ आपको आटा से बेल के। तो थोड़ा सा ऐसे मतलब स्प्रेड कर देंगे गोला को, उसके बाद आटा मार के उसको बेलेंगे।
मुझे थोड़ा सा पतला पसंद है तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पतला बेल रही हूँ। आपको जिस तरह से पसंद है तो आप उसे इस तरह से बना सकते हैं। तो देख सकते हैं बेल के हो गया है। अब चलेंगे सेकने के लिए। तो तवा गर्म हो गया है, डाल दूँगी। सेकते सेकते थोड़ा थोड़ा सा ऑयल भी लगाते रहे। घी से भी आप सेक सकते हैं, पर घी से थोड़ा सा पराठा कड़क हो जाएगा, इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आप Refined Oil से ही सेकें। तो सेकते सेकते याद रखें कि थोड़ा थोड़ा सा तेल लगाते रहे और उसी तरह से सेकें और गैस के फ्लेम मीडियम रखें। बनाते बनाते तेल लगाने से पराठा सॉफ्ट रहेगा। तो मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप थोड़ा सा बनाते बनाते उसमें Refined Oil लगाते रहे और इसी तरह से उसको पलट देंगे। देख सकते हैं पराठा कुछ हो गया है। देख सकते हैं पराठा हो गया है, उसको निकाल देंगे और मैं चलूँगी अब सर्व करने के लिए। अगर आज की रेसिपी आप लोग को अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.